अब बात डिजिटल दुष प्रचार की, जिसका खत्रा भारत में होने जा रहे हैं, चुनावों पर पढ़ने जा रहा है, ऐसी आशंकाएं हैं, डिजिटल दुष प्रचार से पार्टियों और नेताओं की छवी बिगाड़ी जा सकती है, इस बात को समझने के लिए हम आपको पाकिस्तान से आई, सीमा हैदर की एक तस्वीर दिखाते हैं, गौर से दिखी रहा, पिछले 72 घंटों से सीमा हैदर की ऐसी तस्वीर है वाइरल हो रही थी, जिसमें लग रहा था कि उन्हें बुरी तरह से मारा पीटा गया, उनकी आखे सूजी हुई थी, उनके आखों के पीछे नीले निशान थे, बाद में खुद सीमा हैदर ने वीडियो जारी करके बताया कि ये पाकिस्तान की तरफ से डिजिटल दुश प्रचार है, वो तो भारत में बहुत खुश है, सुखी है, डिजिटल दुश प्रचार या डीप फेक के इसी खत्रे को देखते हुए स इस तकनीक से असली फोटो और वीडियो को नकली से स्वाप किया जा सकता है, असली और नकली के बीच में फरक आप कर ही नहीं पाएंगे, गैरंटीड है, किसी भी चेहरे या आवाज की क्लोनिंग की जा सकती है, इसकी मदद से चुनाव में आर्ट अफिशल इंटेलिजन् के बारे में गलत प्रचार किया जा सकता है, किसी नेता के वीडियो को बदल कर भड़काओ संदेश पहलाया जा सकता है, मृत नेताओं की तस्वीरे वीडियो और आवाजों को बदल कर नए संदेश दिये जा सकते हैं, पिछले लोग सबाचुनाव को याद कीजिए, तब रश्मिका मंदाना का डीफ एक वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हुआ था, इसमें एक लड़की के वीडियो पर रश्मिका का चेहरा मौफ करके लगा दिया गया, उसके बाद रश्मिका को पुलिस में शिकायत दर्श करवानी पड़ गयी थी, उन्हें सोशल अपनी ने सचन की आवास क्लोन करके नकली वीडियो तेयार कर दिया और इसी लिए हमें साबधान रहने की जरूरत है, कोई भी वीडियो आपके पास आता है, आख मून कर उसे आगे फॉवर्ड मत कीजिए, सोच समझ कर इस पर फैसला आप ही को करना है क्या सीमा हैदर के साथ घरेलू हिंसा होई थी? कुछ दिन से सीमा हैदर का ऐसा वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें उसके साथ घरेलू हिंसा के सबूत दिख रहे हैं वीडियो में सीमा हैदर घायल दिख रही है इस वीडियो को देखकर भारत से पाकिस्तान, दुबई तक लोगों ने कमेंट करना शुरू किया लेकिन असलियत कुछ और ही थी ये सीमा हैदर का नकले वीडियो था जिसे डीप फेक टकनीक से बनाया गया था कर दूनो चाहदर करना अन्रीर का बऌता है भारत से एक भाकिस्तान, असलिए भारतस 어제 टुरूँ स自 ओसे प्यादर इसके अँड़ता है इस अस्यादर सुर्चार ज खाफ्टियो ल्या है है और दून्म कर सका कर दून